Hello you all beautiful CBSE students, I hope each and every one of you is absolutely safe and healthy. Uh, आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग कुछ अपडेट देना और इसका इफेक्ट ca foundation के एग्जाम में क्या आएगा उसके बारे से बात करनी है। सो, सीबीएसई का कहना है कि आपके एग्जाम वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो जुलाई 15 से लेकर 26 ऑफ अगस्त तक ले सकते हैं। देखो लिखा हुआ है यहाँ पे, और एग्जाम पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो सकता है। फाइनल डिसीजन कब आएगा कि सर क्या वाकई में जुलाई 15 से लेके अगस्त 26 तक एग्जाम होगा, ये फाइनल डिसीजन आपको मिलेगा फर्स्ट ऑफ जून को। तो ध्यान से सुनिएगा इस बात को। सीबीएसई ने दो प्लान प्रपोज किए, एक प्लान ए और एक प्लान बी। प्लान ए ऐसा है कि भाई रेगुलरली जैसे एग्जाम कंडक्ट होते वैसे तो नहीं होंगे, कुछ मेजर सब्जेक्ट्स के फ्यू सब्जेक्ट जो मेजर हैं आपके उनके एग्जाम्स लिए जाएंगे। अदरवाइज अगर वो प्लान काम नहीं करता तो प्लान बी ये है कि 3 घंटे के अलावा 1.5 घंटे का पेपर होगा और ये आप अपने स्कूल में ही देंगे। और यदि प्लान बी वाला एग्जामिनेशन होता है जिसमें आप अपने स्कूल में बैठ के एग्जाम देंगे, उस सिचुएशन में आप को शॉर्ट टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अ, जो जिस तरीके से जिस लेवल से बोर्ड एग्जाम होता है वैसा नहीं होगा। अ, जैसा कि आप देख रहे हो कि, अ, if plan B is accepted then the exam pattern will also be change for there are exam and there will only be MCQ and very short type question in the exam to allow student to complete the exam in the given time. ये है। और गुजरात बोर्ड ने साइंस स्ट्रीम के लिए, साइंस स्ट्रीम के लिए उनने फर्स्ट जुलाई से, फर्स्ट ऑफ जुलाई से अनाउंस कर दिया कि भाई एग्जाम ले रहे हैं। मैं हमारी छत्तीसगढ़ बोर्ड की बात करूं तो छत्तीसगढ़ बोर्ड ने तो ये बोल दिया कि भाई आप अपने स्कूल में जाइए, क्वेश्चन पेपर लीजिए सारे, 5 दिन का आपको समय मिलेगा, घर पे आराम से लिखिए और सबमिट कर दीजिए। अब सर चांसेस क्या है, सर आपकी प्रेडिक्शन क्या है, सर एग्जाम होगा कि नहीं होगा? देखो मैं बच्चों क्लियर कट आपको एक बात बता दूं, कोई भी बोर्ड, कोई भी स्टेट ये नहीं बोल सकता कि हम एग्जाम नहीं कंडक्ट करवाना चाहते। छत्तीसगढ़ बोर्ड ने क्या किया भाई, एक घर बैठे वाला एग्जाम का स्कीम निकाल दिया कि कानूनी तौर पे आप ये नहीं बोल सकते कि हम एग्जाम नहीं लेंगे, और सुप्रीम कोर्ट भी ऐसा नहीं बोलेगा कि हाँ भाई एग्जाम मत कंडक्ट कराओ और जनरल प्रमोशन कर दो। आप ऐसे एकदम अपेरेंटली ट्रांसपेरेंटली नहीं बोल सकते, ये कानून के स्कोप में रह के कुछ काम करना पड़ता है। तो कोर्ट को भी और कानून को भी ऐसा कुछ दिखाना पड़ेगा कि भाई देखो कुछ तो किया है भाई, प्रीवियस असेसमेंट किए, प्रीवियस एग्जाम के बेसिस में असेसमेंट किए, या होम बेस्ड एग्जाम दे दिया, कुछ इजी करके दे दिया, कुछ तो दस्तावेज हो जिसके बेसिस में आप कोर्ट को दिखाओ और पीआईएल फाइल करो और बोलो कि भाई अब देखो इस बेसिस में इनको पास कर दो, थोड़ा सा आसान कर दो, थोड़ा सा रिलैक्स कर दो। लेकिन ऐसे बोल दो कि नहीं होगा तो ये नहीं चलेगा। तो चांसेस हैं कि किसी ना किसी तरीके से एग्जाम होंगे, बट ये उस लेवल के नहीं होंगे जिस लेवल के हमेशा हुआ करते थे। यहाँ पे थोड़ी सी रियायत बरती जाएगी, थोड़ा सा रिलैक्सेशन रहेगा, तो आप लोग निश्चिंत रहिए, आप अपनी पढ़ाई शुरू रखिए, क्योंकि थोड़े बहुत आसार एग्जाम होने के दिख रहे हैं।
अब मैं आता हूं, बात करता हूं ca foundation के रिगार्डिंग। अगर आप लोग जून वाले हैं तो भाई अगेन मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं पहले भी बहुत सारे वीडियो में बोला हूं कि जून में मुझे थोड़े से चांसेस कम दिख रहे हैं, ठीक है। अच्छा सर, सीबीएसई के एग्जामिनेशन की वजह से चांसेस कम दिख रहे हैं क्या? बेटा मैं आपको बताना चाहता हूं, जितने भी ca foundation जून वाले बच्चे हैं बेटा, सीबीएसई के स्टूडेंट जो है ना वो डेढ़ करोड़ है, और आप लोग सिर्फ फाउंडेशन वाले जो जिसका आठ दिन में एग्जाम खत्म हो जाएगा, आप लोग मुट्ठी भरो, ठीक है। तो उनका एग्जाम कंडक्ट कराना और आपके में थोड़ा सा डिफरेंस है। हाँ, कहीं ना कहीं इसके ऊपर एक फैक्टर आता है कि यार सीबीएसई भी नहीं ले पा रहा है एग्जाम, तो फिर फाउंडेशन वाला कैसे रहेगा, क्योंकि कोई तो भी एग्जाम अगर पॉसिबल हो रहा है सीबीएसई का तो फिर कहीं अपन सोच सकते हैं कि हाँ भाई फाउंडेशन जून में पॉसिबल है। सीबीएसई भी कब बोल रहा है कि भाई हम एग्जाम लेने का कब सोच रहे हैं, जुलाई 15 से लेके अगस्त 26 में। गुजरात ने भी, जो गुजरात बोर्ड ने बोला कि साइंस स्ट्रीम के लिए हम शुरू कर रहे हैं, वो एक जुलाई से बोला है। आपका जून एंड में एग्जाम है, कोई बड़ी बात नहीं कि जब गुजरात बोर्ड जुलाई एंड में, जुलाई फर्स्ट वीक में ले रहा है, आपका जून एंड में ही है। तो मैं फाउंडेशन वालों से भी विनती करना चाहता हूं, जैसे मैं सीबीएसई वाले को बोला हूं भाई आपकी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए। मैं पहले भी बोला हूं, आप ये प्रिडिक्शंस में मत बैठिए। बच्चा बार बार पूछ रहा है सर कुछ अपडेट मिला क्या, कुछ अपडेट मिला क्या, कुछ प्रिडिक्शन है क्या? मैं साफ बोल रहा हूं बेटा, आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, अपने आप को रॉब कर रहे हो आप, ठीक है। Wasting time is equal to robbing yourself. तो आपकी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, आपकी पढ़ाई कंटिन्यू रहनी चाहिए। सारे मैराथन मेरे अवेलेबल हैं, बच्चे रोज देख रहे हैं हर मैराथन में, जैसे जैसे अभी क्योंकि अनाउंसमेंट नहीं आई है और लग रहा है कि भाई एग्जाम भी हो सकते हैं, तो हर बार आ, मेरे वीडियोस में हर दिन दो से तीन हजार के व्यूज बढ़ते जा रहे हैं मैराथन में। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप सेल्फ स्टडी वाले तो आप उन मैराथन को देखिए। बच्चा बोलता है सर मेरे को राइटिंग में दिक्कत आ रही है, केस स्टडी में दिक्कत आ रही है, उसके लिए हमने अलग से एक प्रोडक्ट ऑलरेडी बना के रखा है, डिस्क्रिप्शन में वो सारी चीज मिल जाएगी। मैं ये सब बताने नहीं बैठा हूं, मैं जस्ट बता रहा हूं एग्जाम के लिए आपको क्या क्या करना है। तो मेरे मानने में, मैं अपनी ओपिनियन दूं, मेरा पर्सनल ओपिनियन अगर मैं बात करूं तो जून में मुश्किल एग्जाम, इंपॉसिबल नहीं है, मुश्किल है, मुश्किल। मेरे पास कुछ डेटा भी है, ये मैंने कुछ एक दो दिन पहले लिया था, जिसमें सरकार ने खुद ही शेयर किया था कि भाई कहां कहां कितने एक्टिव केसेस हैं। तो देखो मोर देन एक लाख एक्टिव केसेस है एट स्टेट में, पचास हजार से एक लाख के एक्टिव केस है आठ स्टेट में, और लेस देन फिफ्टी थाउजेंड केसेस है बीस स्टेट में। यानी कि कहीं ना कहीं अच्छी मात्रा में एक्टिव केसेस चल रहे हैं। और देखो सबसे ज्यादा अगर केस की अगर बात करें तो कर्नाटका पांच लाख चौदह हजार एक्टिव केसेस हैं, महाराष्ट्र है, केरला है। तो मुझे भी डिफिकल्ट लग रहा है कि जून में एग्जाम, ca foundation का एग्जाम डिफिकल्ट लग रहा है, बट बेटा कल किसने देखा, भविष्य में बराबर है कि पिछली बार भी दो साइकिल में एग्जाम हो, तो मुझे भी मुश्किल लग रहा है एग्जाम, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं लग रहा है। तो मैं अगेन बोलूंगा कि भाई अगर आप फाउंडेशन के स्टूडेंट हो, बहुत सारा कंटेंट फ्री में अवेलेबल है, एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। और अगर आपको कुछ स्पेशल गाइडेंस चाहिए तो उसके लिए अलग कोर्स है, उसके लिए भी आप डिस्क्रिप्शन देख सकते हो। बस पढ़ाई मत रोको आप अपनी, मेरे ओपिनियन में मुश्किल दिख रहा है मेरे को एग्जाम, और मैं पिछले भी वीडियो जब बनाया था मैं icai को रिक्वेस्ट किया था और अभी भी आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसको शेयर करें ताकि वो कंसर्न अथॉरिटी के पास जाए और icai थोड़ा सा क्लैरिटी दे जैसे इंटर और फाइनल के लिए दिया था, ताकि आप भी थोड़े से निश्चिंत हो जाओ। मैं समझ सकता हूं आपकी सारी भावनाएं, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट खुद बेचारे कोविड पॉजिटिव रहे हैं, कहीं ना कहीं किसी की उनके नियर डियर की डेथ हो रही, हालात गंभीर हैं। मैं पूरा आपके फेवर में हूं, मैं खुद भी नहीं चाहता आपके एग्जाम ca foundation के जून में हो, बट ये मेरे चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होगा। मैं बस रिक्वेस्ट कर सकता हूं आपको और इंस्टीट्यूट को, और आप अगर शेयर कर दे तो शायद कुछ बात बन सके। सो पढ़ाई चलती रहनी चाहिए। मुझे भी जून में एग्जाम मुश्किल लग रहा है, और जो इंटर वाले स्टूडेंट्स है भाई बताना चाहता हूं, क्योंकि आपके फाउंडेशन और इंटर दोनों, क्योंकि सबको ऐसा लग रहा है कि भाई एग्जाम की डेट तो बढ़ी गई है, तो जून वाले जो यानी कि जो इस मई वाले टर्म में फाउंडेशन इंटर के एग्जाम क्योंकि अब डिले होते हुए दिख रहे हैं, तो भाई सबने रेगुलर कोर्स के लिए एनरोलमेंट कराना शुरू कर दिया है। तो अगर भी आपको भी अगर एनरोलमेंट करवाना है तो क्योंकि आपके एग्जाम ज्यादा टाइम गैप में नहीं, थोड़ा सा जल्दी हो जाएंगे, आप लोग के लिए एक स्पेशल डिस्काउंट प्राइस है जो आप अलग से six two six two six two one four three eight वाले नंबर पे संपर्क करके अवेल कर सकते हैं। So that's all. Description check कर लेना, जो भी कंटेंट चाहिए होगा फाउंडेशन इंटर वालों को, कुछ फ्री के कंटेंट है, कुछ पेड है, अगर आपको अलग से चाहिए तो। सो दैट्स ऑल, यही अपडेट आपको देना था। अ, कृपा करके पढ़ाई अपनी ना रोके, पढ़ाई कंटिन्यू रखें। एंड वीडियो का अगर अपडेट्स ऐसा अच्छा लगता रहता है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक करके रखें। मैं ऐसे ही अपडेट आपको टाइम टू टाइम देते रहूंगा। मुझे थोड़े टाइम में ही, लाइक थोड़े टाइम में, I am not very sure, मुझे थोड़ी इंटरनल इंफॉर्मेशन मिलने वाली फाइनली कि क्या होने वाला है, वो अपडेट मैं आपसे जरूर शेयर करूंगा जैसे ही मुझे मिलेगा। बट उसके लिए आप, अ, बेल आइकन को जरूर क्लिक करके रखिएगा। Thank you so much and take care, bye bye.